हे गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल एमजे मित्रा पर। आज है Dev uthani ekadashi और साथ ही साथ बाबा खाटू श्याम जी का जन्मदिन भी है। तो Dev uthani ekadashi पर हमारे यहाँ पर गेरू से ये चित्र बनाया जाता है, जिसमें सबसे पहले देवों का चित्र होता है, उसके बाद घर के जितने भी बच्चे होते हैं उन सबके पैरों के निशान बनाए जाते हैं। उसके बाद आप एक्स्ट्रा कुछ भी बना सकते हैं, स्वास्तिक हो गया, कमल का फूल हो गया, तुलसी का पौधा हो गया, जो आपकी इच्छा हो, बट मेन यही होता है। उसके बाद ये दीपदान होता है, ठीक है। ये हमारे घर का मंदिर है जो हमने अच्छे प्रॉपर तरीके से सजाया हुआ है। तो Dev uthani ekadashi के बाद देवों को उठाया जाता है और आज से ही जितने भी शुभ या मांगलिक कार्य होते हैं, जैसे विवाह हो गया, सब की शुरुआत की जाती है।
देखिए गाइस, मम्मा ने रंगोली बनाई थी, जैसा कि आपको मम्मा ने बताया था। तो जो है इसमें हमें देवों को उठाया जाता है और ये दीप दान किए जाते हैं। आप सोच रहे होंगे कि इस थाली के अंदर क्या है। इस थाली के अंदर हमने रख रखा है हलवा, बट आप हलवे के अलावा और कुछ भी रख सकते हो, जैसे आप प्रसाद बनाते हो। अ, हमारे हरियाणा में फल फ्रूट हलवा ये सब रखा जाता है। इसमें आप सोच रहे होंगे खीर, खीर रखी जाती है क्या? उस, इसमें हम चावल यूज़ नहीं करते, इसलिए हम खीर नहीं बना सकते। चावल यूज़ नहीं किया जाता, इसलिए खीर नहीं बनती। तो आप खीर के अलावा और कुछ भी रख सकते हैं। और फिर आखिर में उन प्रसादों को बांट दिया जाता है। हमारे घर की जो लेडीज़ होती हैं वो संगीत गाकर, गीत गाकर, भजन गाकर देवों को उठाती हैं। और फिर जो ये इस थाली के अंदर जो आप प्रसाद रखते हो वो दिया जाता है, बांट दिया जाता है आपके पूरे परिवारों के सदस्य में। ये देखिए गाइस, अब हम इन बातों को छोड़ते हैं, पहले हम आपको वो दिखाते हैं अपने, अपने मंदिर की सजावट। ये देखिए, ये सजावट हम, मैंने की है। यहाँ पर हमने कितने सारे फूल लगा दिए हैं। और ये देखिए गाइस, मम्मा ने है वो विष्णु जी और लक्ष्मी जी को नहलाया था गंगा जल से, तो उनके नए वस्त्र उन्होंने पहनाए हैं। और ये देखिए, मैंने पूरे मंदिर की सजावट की है। खाटू श्याम जी को मैंने तो कितने अच्छी तरीके से सजा दिया, उनके ऊपर ढेर सारे फूल लगा दिए। और ये देखिए आगे भी, ये देखिए रंगोली पर हमने दिए लगा दिए, बहुत सुंदर लग रहा है। चलिए अब हम देवों को उठाते हैं। तो यहाँ पर अब जल्दी से हम देवों को उठाकर और अब अब खाएंगे प्रसाद जो है। तो आप भी अभी देवों को उठा लीजिए और प्रसाद खा लीजिए। तो मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye guys.